इंडियन मार्केट में इलेक्ट्रिक कारों की बढ़ती डिमान ने सभी वहान निर्माताओं का ध्यान इस तरफ खीच दिया है। अब जर्मनी की प्रमोक लगजरी कार निर्माता कमपनी पोर्शे ने भारतिय बजार में अपनी नई इलेक्ट्रिक SUV पॉश मैकन को लॉंच कि कीमत 1.65 करोर रुपय एक्स शोरूंग तेकी गई है। कैसी है पोर्श मैकन, लुक और डिजाइन की बात करें तो ये पोर्शे की अन्यकारों की ही तरफ लगजरी सुविधाओं से लेस होने की साथ ही खास स्पोटी फील के साथ आती है। मैकन इलेक्ट्रिक का डिजाइन इकन से प्रेरित है, जिसमें दे टाइम रणिंग लाइट्स के साथ ही कूपे जैसा लुक दिया गया है। इंटिरियर की बात करें तो, कार सुपरी लगजरी केमिन का अनुभब कराती है, जो की काफी हद तक कैन की याद दिलाता है। इसमें तीन स्क्रीन, जिसमें 12.6 इं में थोड़ी बड़ी है, पेट्रोल मॉडल के मुकाबले ये 103 मिलिमीटर लंबी, 15 मिलिमीटर चोड़ी है, हालां कि इसकी उजाई 2 मिलिमीटर कम है, ये इलेक्ट्रिक, कार प्रीमियम प्लेट्फॉर्म इलेक्ट्रिक पे आर्किटेक्ट्चर पर बनाया गया है, जो पोश मैकन का इलेक्ट्रिक मोटर 402 भब की दमदार पावर और 650 न्यूटन मीटर का टॉप जैनरेट करता है, कमपनी का दावा है कि ये एस्यूवी महस 5.2 सेकंड में ही शूर्मिय से 100 किलोमीटर कहंटा की रफ्तार पकरने में सक्षम है, इसकी टॉप स्पीद 220 किलोमीटर कहंट जाती है, दूसरी ओर, मेकन टर्बो और बूस्ट मोड में 630 भी एचपी और 1130 नेम का पीट टॉप देता है, यह मात्र 3.3 सेकंड में 0-100 किलोमीटर प्रती गंटे की रफ्तार पकर लेती है, 260 किलोमीटर प्रती गंटे की टॉप स्पीद तक पहुंच जाती है, इस मोड मे ड्राइब करने पर ये SUV सिंगल चार्ज में 591 किलोमीटर की रेंज प्रतान करता है, कमपनी इस साल के मद्य तक इसकी डिलीवरी शुरू करने वाली है, कि एलोमीटर बड्रती है, कमपनी इस साल के लिए лет की टॉरू आजे है, कि राजी चार अको को रहा लाजिए दिती हैए ईस साल की इस साल के बाजना इस सी जह स?,